एक और बड़ी जानकारी, जहां सीएम नायब सिंह सैनी ने वोट डाल दिया है अपनी पत्नी के साथ। वो वोट डालने के लिए पहुंचे थे, लाडवा से चुनावी मैदान में हैं सीएम सैनी। ऐसे में देखना होगा इस बार क्या कुछ समीकरण बनते हुए नजर आते हैं। सीएम नायब सिंह सैनी ने वोट डाल दिया है, आठ अक्टूबर को नतीजे आएंगे और हर एक पार्टी ने अपनी पूरी कोशिश की है, चाहे वो बीजेपी हो या कांग्रेस हो या फिर जेजेपी हो या फिर आम आदमी पार्टी हो, हर एक पार्टी ने अपनी पूरी कोशिश की है जनता को लुभाने की। लेकिन ये देखने वाली बात होगी कि जनता ने किसको चुना है, जनता ने किस पार्टी पर भरोसा जताया है, किस प्रत्याशी पर भरोसा जताया है। ये तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर उस दौरान की हैं जब सीएम नायब सिंह सैनी मतदान केंद्र पहुंचे और अपने मत का प्रयोग करते हुए नजर आए। तो तस्वीरें लगातार आपको दिखा रहे हैं सुबह से ही, सुबह सात बजे से वोटिंग शुरू हो गई थी। एक एक कर दिग्गज पहुंच रहे थे अपने मत का प्रयोग करते हुए, मतदाता भी अपने मत का प्रयोग करते हुए नजर आए। और ऐसे में जैसे जैसे दिन बढ़ेगा, जो मतदाता की संख्या है वो लगातार बढ़ती जाएगी। सुरक्षा की बात की जाए तो सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए हुए हैं। लेकिन ये तस्वीरें लगातार आपको दिखा रही हैं जहां लाडवा से चुनावी मैदान में है सीएम सैनी, अपने मत का प्रयोग वो कर चुके हैं। अपनी पत्नी के साथ वो अपने मत का प्रयोग करने के लिए पहुंचे थे, उन्होंने वोट डाल दिया है और इसी के साथ उन्होंने विपक्ष पर निशाना साधा था। विपक्ष पर हमला बोलते हुए भी।